Subscribe to my channel Suraj Prakash for more amazing content.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का मेरे चैनल पर। दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को मालूम ही होगा कि लगभग पाँच छह दिन पहले ही Asus VivoBook की तीन सीरीज लॉन्च की गई थी, Asus VivoBook 14, Asus VivoBook 15 और Asus VivoBook 15 Ultra। तो दोस्तों, Asus VivoBook 15 Ultra जो है आपको Amazon के ऊपर अभी परचेस करने के लिए मिल जाएगी। उसकी लिंक जो है मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। एट प्रेजेंट दोस्तों दो वेरिएंट जो है लॉन्च हुए हैं, I don't know कि फर्दर आगे कुछ आने वाले हैं, i3 और i5, और हो सकता है दोस्तों आपको i7 वाला भी जो है आगे वेरिएंट देखने को मिल जाए। और बात करूं दोस्तों i3 वाले वेरिएंट की, तो यहाँ पे आपको 11th जनरेशन का प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा विद फोर जीबी रैम और two fifty six GB S S D. Apart from that दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे मैकफी हुआ, ऑफिस हुआ, आपको देखने को मिल जाती है। और फ्रेंड्स मैं आपको एक और बात बता दूं, इवन i3 वाला वर्जन भी आप लोगों को जो यहाँ पे है बैकलिट कीबोर्ड के साथ में देखने को मिल जाता है। अगर बात करूं पोर्ट सिचुएशन की, तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि काफी हेल्थी पोर्ट सिचुएशन आप लोगों को मिल जाता है। आपको इस साइड पे जो है राइट साइड पे, अ, एक माइक्रो एक टाइप सी मिल जाता है, एक माइक्रो एसडी कार्ड मिल जाता है और एक जो एचडीएमआई पोर्ट आपको देखने को मिल जाता है, ऑडियो जैक पोर्ट आपको जो है देखने को मिल जाता है। बात करें डिस्प्ले की, तो डेफिनेटली दोस्तों 15.6 इंच का 45% एनटीएससी कलर गैमोट वाला जो है आप लोगों को यहाँ पे डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। Apart from that 85% screen to body कहीं ना कहीं जो टू साइडेड नैरो बेजल्स है वो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाती है। वेट की बात करूं तो फ्रेंड्स आपको अराउंड 1.7 केजी वेट देखने को मिलता है and some sort of ergo hinge का कॉन्सेप्ट जो है इन लोगों ने यहाँ पे यूज किया हुआ है। फॉर प्राइसिंग डिटेल्स दोस्तों मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो मैंने लिंक दी है वहां पे आप जाके जो है इसे तुरंत चेकआउट करें। और जहां तक बात रही दोस्तों और कुछ, अ, गिने चुने मॉडल्स की, तो वो भी जल्द ही आप लोगों को जो है देखने को मिल जाएंगे। और बात करूं दोस्तों दूसरे साइड में, तो आप लोगों को वहां पे जो है दो यूएसबी ए पोर्ट देखने को मिल जाते हैं। यूएसबी टाइप सी आपको 3.2 जेन 1 वाला देखने को मिल जाता है। एंड थैंक्स गॉड फ्रेंड्स आप लोगों को यहाँ पे जो है माइक्रो एसडी कार्ड मिल जाता है। अगर आप i3 वाला वेरिएंट भी लेना चाहते हैं तो दोस्तों मैं कहूंगा इस जस्ट गो फॉर इट, क्योंकि माइक्रो एसडी कार्ड आपको देखने को यहाँ पे मिल जाता है। 128 हुआ, टू फिफ्टी सिक्स जीबी हुआ, एसएसडी, अ, जो माइक्रो एसडी कार्ड्स हैं आपको मार्केट में अभी इंडिया में इतने चीपली अवेलेबल हैं कि 1000 से 2000 तक के जो है आपको आराम से माइक्रो एसडी कार्ड देखने को मिल जाएंगे। तो इन केस अगर आगे चल के आपको जरूरत भी पड़ती है तो you can definitely check out, और इसकी जो लिंक है वो भी मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। So here it is friends, मेरे काफी ज्यादा व्यूअर्स थे जो कि मुझसे पूछ रहे थे कि कब आएगा ये Asus VivoBook India में, तो और मैं भी कुछ दोस्तों परेशान था क्योंकि इतना टाइम नहीं लगाती है Asus और VivoBook सीरीज जो कि इंडिया की one of the most dominant बिकने वाली उनकी सीरीज है, इनको आने में टाइम लग गया। खैर देर आए दुरुस्त आए and finally it is here. Thank you, have a nice day friends.